अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा लेक्चर है वो है manufacturing of sodium carbonate by solvay process. तो solvay process के ज़रिए sodium carbonate को तैयार करना। Sodium carbonate एक इंपॉर्टेंट केमिकल है और इसका फार्मूला होता है N A two C O three. Sodium carbonate को मार्केट के अंदर वॉशिंग सोडा भी कहा जाता है या इसको soda ash के नाम से भी पुकारा जाता है। ये एक वाइट कलर का क्रिस्टलाइन कंपाउंड है, सॉलिड फॉर्म में पाया जाता है और ये हाइग्रोस्कोपिक होता है, मतलब ये कि ये नमी को जज़ब करने वाला होता है। तो Sodium carbonate एक अहम केमिकल है। उसकी वजह क्या है कि इसके वसी यूजेस हैं। मसलन ये पेपर इंडस्ट्री में भी इस्तेमाल होता है, ग्लास इंडस्ट्री में भी इस्तेमाल होता है, सोप इंडस्ट्री में भी इसका इस्तेमाल है, डिटर्जेंट्स बनाने के लिए भी Sodium carbonate इस्तेमाल होता है। तो इसी हवाले से Sodium carbonate की बहुत ज़्यादा अहमियत है। ये एक इम्पॉर्टेंट केमिकल है। अब हम आते हैं इसकी तैयारी की तरफ आते हैं। तो सबसे पहले हम इसका प्रिंसिपल देखते हैं कि इसका प्रिंसिपल क्या होता है इसको तैयार करने का। तो इसका जो प्रिंसिपल है वो है low low solubility of sodium bicarbonate at low temperature. मतलब ये है कि Sodium carbonate का अगर टेम्परेचर लो कर दिया जाए, मतलब 15 डिग्री तक इसका टेम्परेचर कम किया जाए, तो ये प्रेसिपिटेट शक्ल में आ जाता है और इस तरह से इसको दूसरे कंपाउंड से अलहदा आसानी से किया जा सकता है। तो ये है इसका प्रिंसिपल। उसके बाद हम इसके रॉ मटेरियल की जानिब आते हैं। तो इसके रॉ मटेरियल में हमें तीन चीज़ें ज़रूरत होती हैं। एक ब्राइन ज़रूरत होता है, दूसरा लाइमस्टोन और तीसरा अमोनिया गैस। ये तीनों रॉ मटेरियल पाकिस्तान के अंदर इजीली अवेलेबल हैं। ब्राइन हम सोडियम क्लोराइड को वाटर में मिक्स करके हम बना सकते हैं। लाइमस्टोन भी इजीली अवेलेबल होता है और अमोनिया गैस को हैबर प्रोसेस के ज़रिए तैयार किया जाता है। तो ये है इसका रॉ मटेरियल्स। अब हम आते हैं इसके बेसिक रिएक्शंस की जानिब कि ये किस तरह से तैयार होता है। तो इसमें सबसे पहले हम ब्राइन तैयार करते हैं। ब्राइन आपको पहले ही बता दिया है कि सोडियम क्लोराइड को जब वाटर में डिज़ोल्व किया जाता है तो इस तरह से ब्राइन हमारे पास बनता है। उसके बाद पहला स्टेप होता है प्रिपरेशन ऑफ अमोनिकल ब्राइन।
इसमें क्या होता है कि ब्राइन को इस अमोनिएटिंग टावर के अंदर डाला जाता है और इधर से यहाँ से अमोनिया गैस इसमें से पास की जाती है। और इस तरह से अमोनिएटिंग टावर के अंदर हमारे पास तीन चीज़ें होती हैं, सोडियम क्लोराइड होता है, वाटर होता है और अमोनिया गैस होती है। इन तीनों का मिक्सचर होता है। अमोनिएटिंग टावर के बाद इस सारे प्रोसेस को, सारे मटेरियल को नेक्स्ट चैम्बर में भेजा जाता है, जिसको कहते हैं कार्बोनेटिंग टावर। ये हमारा दूसरा स्टेप है। इसमें अमोनिकल ब्राइन की कार्बोनेशन की जाती है, मतलब इसमें से सी ओ टू गैस पास की जाती है। तो जब सी ओ टू गैस इस मिक्सचर में से पास की जाती है तो इसको कहते हैं कार्बोनेशन ऑफ अमोनिकल ब्राइन। अब कार्बोनेटिंग टावर के अंदर हमारे पास चार कंपाउंड होते हैं, सी ओ टू गैस होती है, अमोनिया होती है, वाटर होते हैं और सोडियम क्लोराइड। तो इसमें जो पहले तीन कंपाउंड हैं, सी ओ टू, अमोनिया और वाटर, इन तीनों का आपस में रिएक्शन होता है। तो रिएक्शन के नतीजे में अमोनियम बाइकार्बोनेट बनता है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में ये अमोनियम बाइकार्बोनेट इसी सोडियम क्लोराइड के साथ रिएक्ट करता है और इसके नतीजे में हमारे पास दो कंपाउंड बनते हैं, एक सोडियम बाइकार्बोनेट और दूसरा अमोनियम क्लोराइड, लेकिन ये सोल्यूशन फॉर्म में होते हैं। तो अब हम क्या करते हैं, इनको सेपरेट करने के लिए हम इसका टेम्परेचर लो कर देते हैं, मतलब 15 डिग्री कर देते हैं। जब हम 15 डिग्री करते हैं टेम्परेचर, तो इससे क्या होता है कि सोडियम बाइकार्बोनेट ये सॉलिड फॉर्म में या प्रेसिपिटेट फॉर्म में तब्दील हो जाता है और इस यही इसका प्रिंसिपल है। तो इसी बुनियाद पर ये जो है हम फिर इसको इन दोनों को एक दूसरे से अलहदा कर लेते हैं, ठीक है। तो उसके बाद तीसरा स्टेप क्या होगा, इसमें फिल्ट्रेशन ऑफ प्रेसिपिटेट, कि जिसमें इन दोनों को फ़िल्टर किया जाता है। तो फिल्टर फिल जब इनको फ़िल्टर किया जाता है तो ये एक दूसरे से अलहदा हो जाते हैं। सोडियम बाइकार्बोनेट अलहदा हो जाता है और ammonium chloride as a by product अलहदा हो जाता है। उसके बाद हमारा जो चौथा रिएक्शन होता है वो ये है कि कैल्सीनेशन प्रोसेस। कैल्सीनेशन क्या होता है, इसमें सोडियम बाइकार्बोनेट को हीट किया जाता है। तो जब हम इसको हीट करते हैं तो इस इसकी ब्रेक डाउन होती है और इससे हमें फाइनल प्रोडक्ट sodium carbonate हासिल हो जाता है और इसके साथ वाटर और सी ओ टू गैस भी पैदा होती है। तो इस तरह से कैल्सीनेशन प्रोसेस में सोडियम बाइकार्बोनेट ब्रेक करता है, इससे हमें फाइनल प्रोडक्ट sodium carbonate हासिल होता है और इसके अलावा सी ओ टू गैस भी खारिज होती है। इस सी ओ टू गैस को दोबारा कार्बोनेटिंग टावर की जानिब भेज दिया जाता है।
उसके बाद हमारा पांचवा जो स्टेप है उसमें हम सी ओ टू गैस को और स्लेक्ड लाइम कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को किस तरह से तैयार करते हैं। तो इसमें हमारे पास एक किल्न होती है, उसके अंदर हम कैल्शियम कार्बोनेट को हीट करते हैं। तो जब हम इसको हीट करेंगे तो इससे कैल्शियम ऑक्साइड बनते हैं और सी ओ टू गैस बनती है। तो सी ओ टू गैस को कार्बोनेटिंग टावर की जानिब भेजा जाता है और इसके अलावा कैल्शियम ऑक्साइड को एक और चैम्बर में स्टोर कर लिया जाता है। उसके बाद कैल्शियम ऑक्साइड के साथ वाटर मिक्सअप किया जाता है और ये दोनों आपस में रिएक्शन करके स्लेक्ड लाइम कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनाते हैं। उसके बाद लास्ट स्टेप में क्या होता है कि इसमें दोनों जो रॉ मटेरियल है, दोनों जो आ, मतलब बाई प्रोडक्ट्स हैं, अमोनियम क्लोराइड है और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है, इनको दोनों को अमोनिया रिकवरी टावर की जानिब भेजा जाता है। यहाँ पे इन दोनों का आपस में रिएक्शन होता है और रिएक्शन के नतीजे में हमें तीन चीज़ें हासिल होती हैं। एक अमोनिया गैस हासिल होती है, कैल्शियम क्लोराइड और वाटर। इसमें जो अमोनिया गैस है इसको अमोनिएटिंग टावर की जानिब यहाँ से इधर भेजा जाता है और इसके अलावा जो कैल्शियम कार्बोनेट है, कैल्शियम क्लोराइड है, इसको अलहदा स्टोर कर लिया जाता है। तो ये कैल्शियम क्लोराइड जो है ये बाई प्रोडक्ट के तौर पर हासिल होता है। तो ये है वो सारा solvay process के बेसिक रिएक्शंस के जिसके ज़रिए हम फाइनल प्रोडक्ट sodium carbonate को तैयार करते हैं। solvay process की काफ़ी इम्पोर्टेंस है। इसकी वजह क्या है कि इससे जो है ये काफ़ी अहमियत का हामिल है। उसकी वजह क्या है कि ये sodium carbonate जो है हमें इससे हासिल होता है इस प्रोसेस से, उसके अंदर काफ़ी प्योरिटी होती है, यानी कि प्योर sodium carbonate हम हासिल कर सकते हैं। तो इसके अलावा जो है ना ये जो प्रोसेस है solvay process एक पोल्यूशन फ्री प्रोसेस है और इसमें जो सी ओ टू गैस और अमोनिया गैस ये मतलब इनको दोबारा रिकवर किया जाता है और दोबारा इनको इस्तेमाल भी किया जा सकता है। और उसके अलावा इसका जो रॉ मटेरियल है वो हमें क्या होता है, ईज़िली अवेलेबल होता है। और इसके अलावा जो है आ, ये एक पोल्यूशन फ्री प्रोसेस है और हमें जो है ना वो एक चीपर प्रोसेस है, एक सस्ता प्रोसेस है जिसके ज़रिए हम आसानी से sodium carbonate को तैयार कर सकते हैं। तो ये है solvay process. Thanks.